दोस्तों, आज आपके सामने बहुत ही बेहतरीन सा प्लान लेकर आए हैं और ये प्लान जो बना हुआ है काफ़ी बड़ा एरिया है, लेकिन इसका जो फ्रंट एलिवेशन है वो आपको बेहतरीन सा देखने को मिलता है। अगर आप एक बड़ा घर सोच रहे हैं बनाने के लिए तो ये आप घर चूज़ कर सकते हैं, जिसका जो साइज़ है मैं वो भी बताऊँगा। साथ साथ इसका फ्रंट एलिवेशन का जो डिज़ाइन है, ओवरऑल जो डिज़ाइन वो बहुत ही खूबसूरत आपको देखने को मिलता है। अगर इसका मैं टॉप व्यू आपको दिखाऊँ तो आप देख सकते हो ऊपर से ये मकान आपको ऐसा दिखने वाला है टॉप से, और साइड से ये क्लोज्ड है, थ्री साइड क्लोज्ड मकान है। देखिएगा तीनों तरफ से बंद है, सिर्फ आपका फ्रंट से ही ये मकान पूरा ओपन है। और इसमें पोर्च का डिज़ाइन भी मैंने दिया है, साथ साथ एक बेहतरीन सा छज्जा टाइप का और बेहतरीन से गुमटी आपको मिलता है। इसमें आपको दो दुकानें भी मिलती हैं। अगर आप घर में अपने साइड में चाहते हैं कि आप दो दुकानें बनाएं और भविष्य में उसे कभी आप किराए पर उठाएं या जो भी आपका विचार हो उस अकॉर्डिंग ये मैंने घर क्रिएट किया। आप देखिए साइड में दो आपको शटर लगे दिख रहे हैं, चैनल लगे दिख रहे हैं, ये आपकी दो दुकानें हैं। वहीं पर इसका बात करें पोर्च जो है वो भी आपको बहुत खूबसूरत और बेहतरीन सा मिलता है, डिज़ाइन भी आपको बेहतरीन सी देखने को मिलती है। इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन छागड़ और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. दोस्तों small house plan पर आपको लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते रहते हैं, नए नए मॉडल्स मिलते रहते हैं। तो आप जब भी घर बनवाएं तो एक बार small house plan पर ज़रूर विजिट करें, जिससे आपको एक नया लुक मिल सके, नया आइडिया मिल सके, नया घर का डिजाइन मिल सके। तो आज का जो प्लान है मैं इसे डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले आपको ओवरऑल ये कितना आपका एरिया मैं आपको वो बता दूँ। तो अगर जो दुकानों वाला एरिया है ये लगभग आपका अठारह फीट है, अठारह फीट में दो दुकानें हैं। इसका लगभग आपका ये ग्यारह फीट में आपका ये पोर्च बना हुआ है और साइड में आपका बारह फीट एरिया और है, जो कि ये बेडरूम और आपका विंडो है, जो कि गेस्ट रूम आप इसे बोल सकते हैं। तो अठारह और बारह तीस और ग्यारह इकतालीस फीट ओवरऑल इसका जो चौड़ाई है, इकतालीस फीट इसका चौड़ा मकान बना हुआ है। मैं अगर लंबाई की बात करें तो वो भी मैं अभी आपके सामने डिस्कस करूंगा। उससे पहले मैं आपको इसे जूम करके दिखाना चाहूँगा कि इसका जो डिज़ाइन वगैरह है वो आपको कैसा दिखने वाला है, इसका रियलिस्टिक व्यू आपको कैसा दिखने वाला है। कि दोनों साइड सबसे पहले पैनल मैंने यूज़ की है, ये देखिए वाइट कलर का, और इसमें जो डिज़ाइन दी हुई है वुडन टेक्सचर दिया है, इसके साथ ये पैनल है और ये पूरा ओवरऑल मकान आपका बनकर रेडी हो जाता है। वही बात करें इसके ग्राउंड फ्लोर की, तो चलो अब हम आपको ग्राउंड फ्लोर पर ले चलेंगे और इसका पूरा ओवरव्यू दिखाने वाले हैं। तो ये देखिएगा दोस्तों, इसका ग्राउंड फ्लोर है। मैं आपको और मैक्सिमम जूम करता हूँ तो सबसे पहले चार पिलर हैं जिस पर पोर्च बना हुआ है और उसमें बीम का डिज़ाइन बना हुआ है। इसके बाद जो ये साइड में लेफ्ट हैंड साइड में देखिए दो दुकानें आपकी कटी हुई हैं। राइट हैंड में आपका एक गेस्ट रूम है जिसमें एक डोर और विंडो वेंटिलेशन के लिए दिया हुआ है। ये रेड कलर का बीम है जो कि बीम का डिजाइन ओवरऑल बना हुआ है। स्टेयर्स के माध्यम से आप जैसे ऊपर जाते हैं तो ये इसका मेन डोर है जो देखिएगा आप ग्रीन और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन है। आप जैसे अंदर जाते हैं तो ये पूरा घर का डिजाइन आपका देखने को आपको मिलता है। फ्रंट में ये दोनों देखिए दुकानें हैं, नौ बाई बारह, नौ बाई बारह फीट की दुकानें आपको दो मिलती है। इसका दिया आपका एंट्री एरिया है, ये आपका गेस्ट रूम है। गेस्ट रूम को मैंने बाहर से भी डोर दिया है, साथ ही साथ साइड से भी डोर दे रखा है। वहीं बात करें, आप यहाँ पर पहुँचते हैं आँगन में और ये आपका डाइनिंग हॉल जिसे आप बोल सकते हैं। इसका लेफ्ट हैंड साइड में दो बेडरूम्स आपको मिलते हैं, दोनों बेडरूम्स में अलग अलग डोर और विंडो दिया हुआ है। वहीं बात करें राइट हैंड की, तो राइट हैंड पर अब आपको देखिए इस इस कॉर्नर पर आपको एक बेडरूम और मिलता है और ये जो गेस्ट रूम है, इस गेस्ट रूम से सट के एक लेट एंड बाट दिया है मैंने, इसे अटैच लेट एंड बाथ दिया इस गेस्ट रूम से। ये आपका किचन एरिया है, वहीं किचन और कॉर्नर वाले बेडरूम के बीच से आपकी स्टेयर्स गई हुई है जिससे आप ऊपर जाएंगे। वहीं बात करें अगर हम इसकी, तो ये एक स्टडी रूम मैंने क्रिएट किया है, बच्चों के लिए रूम क्रिएट किया है, उसके बगल में एक बड़ा सा लेट एंड बाथ और क्रिएट किया है। तो ओवरऑल इस घर में दो लेट एंड बाथ मिलते हैं और आपको चार बेडरूम्स मिलते हैं, एक स्टडी रूम अलग से मिलता है, साथ साथ दो दुकानें मिलती हैं और दो आपके लेट एंड बाथ और स्टेयर्स अलग से मिलता है। वहीं बात करें पोर्च की, तो पोर्च का डिज़ाइन भी आपको बेहतरीन से देखने को मिलता है। मैं मैक्सिमम जूम करता हूँ इसे और आपको इसका रियलिस्टिक समझ में आ जाए, चीज़ें आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आए तो बनवाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो। तो आप देख सकते हैं ग्राउंड फ्लोर का रियलिस्टिक व्यू आपको समझ में आ रहा होगा, मैक्सिमम मैंने जूम करके आपको दिखाया है। वहीं बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर की, तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है। फर्स्ट फ्लोर पर ज़्यादा चीज़ें नहीं चेंज की हैं, सिर्फ ये पोर्च जो था उसमें ग्रिल बना दिए, देखिएगा बेहतरीन सा ग्रिल का डिज़ाइन। वहीं तीन ढाई फीट का लगभग आपका छज्जा आगे निकाला, इस छज्जे पर ये बीम का डिज़ाइन, ग्रिल और ये पैनल दोनों साइड में लगे हुए हैं। आपका ये मैंने मेन डोर दिया है, अंदर से आप जैसे आएंगे तो पूरे बालकनी में आप टहल सकते हैं। ये ये वाला भी एरिया आपको देखने को मिलता है। अंदर की बात करें तो अंदर आपको वही बेडरूम्स मिलते हैं। अब ये देखिए कि मैंने यहाँ पर वॉल खींचना में छूट गया है मेरे मुझसे गलती से। जैसे नीचे आपके दोनों बेडरूम थे साइड, वैसे ही यहाँ पर है। आगे वाली जो दोनों दुकानें तो उसको मैंने एक बड़ा सा हॉल क्रिएट कर दिया है। आप इसे टीवी रूम बना सकते हैं, बड़ा सा हॉल बना सकते हैं। एरिया आपके पास पर्याप्त है, उसके अकॉर्डिंग ये घर पूरा मैंने क्रिएट किया है। वहीं पर राइट हैंड कॉर्नर का सिमिलर प्लान है, जैसा नीचे था ग्राउंड फ्लोर पर वैसा ही आपका फर्स्ट फ्लोर पर बन जाता है। वहीं स्टडी रूम वही है और सारी चीज़ें वही हैं। सिर्फ फ्रंट का एलिवेशन जो है, वॉल का टेक्सचर मैंने अलग दे दिया है। यहाँ पर आपका जो टाइल्स है उसका टेक्सचर दिया है, इस तरफ दोनों विंडो दिए हैं, इधर एक गेट हटाकर केवल विंडो दे रखा है। ये ओवरऑल आपका देखिएगा मैक्सिमम जूम मैं अगर करूं तो आपको इसका और रियलिस्टिक भी समझ में आएगा कि मैंने पैनल वगैरह कैसे दिए हैं, वाइट कलर के ग्रिल कैसे बनी हुई है वगैरह वगैरह, आपको प्रॉपर चीज़ें और समझ में आ जाएंगी। वहीं बात करें सेकेंड फ्लोर की तो ये देखिएगा सेकेंड फ्लोर पर चारों तरफ साढ़े तीन फुट का बाउंड्री और ये एरिया मैंने कवर्ड किया है बीच में, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे जो पोस्ट था ये सिर्फ डिजाइनिंग के पर्पज़ से लास्ट फ्लोर पर आप इसे बनवाएंगे। वहीं पर ये देखिएगा छज्जा है जो इसमें कटदार बना हुआ है छज्जा, जिसे आप ये इसका डिजाइनिंग के पर्पज़ से चीज़ें और देख सकते हैं। लास्ट फ्लोर की बात करें तो आपका ओवरऑल एक गुमटी टाइप का बना दिया है, चारों तरफ ग्रिल लगा दिया है, तो बेहतरीन सा आपका डिजाइन पूरा ओवरऑल बनकर रेडी हो जाता है। इस घर की अगर बात करें तो घर अगर आप बड़ा चाहते हैं, बेहतरीन से चाहते हैं तो इस घर को सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि इस घर का जो फ्रंट एलिवेशन है वो आपको बेहतरीन और कुछ हट के देखने को मिलता है। तो इस घर को अगर आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आप इसे बनवाइएगा, बेहतरीन से डिज़ाइन लगेगा। और आपको कोई भी प्रॉब्लम्स है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। और आपसे फिर से गुजारिश करना चाहते हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप लाल कलर का एक बटन देख रहे हो उसमें सब्सक्राइब लिखा रहता है, तो उस पर क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं और आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे तो आपको ही फ़ायदा होगा। जब भी आप वीडियो आप देखेंगे हमारा तो आपके माइंड में घर बनवाने के एक नया आइडिया ज़रूर आएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। Thanks for watching.